गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन उम्मीद करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो इसके पहले भाग में हमने छोटी ई की मात्रा पढ़ी थी। छोटी ई और ई की, छोटी ई की मात्रा, जिसे हम हर्ष ई और हर्ष ई की मात्रा भी कहते हैं। तो आज हम क्या पढ़ेंगे? बड़ी ई बड़ी ई और बड़ी ई की मात्रा से शब्द पढ़ेंगे और उनसे अभ्यास करेंगे। तो अब आप सब अपनी हिंदी की पुस्तक निकाल लीजिए और मेरे साथ पेज नंबर ट्वेंटी निकालिए। यहाँ बड़ी ई दी हुई है, जिसे हम दीर्घ ई भी कहते हैं। तो हम इनसे पहले शब्द पढ़ेंगे। बड़ी ई से शब्द। पेंसिल ले लिए सब लोगों ने। अब अब मेरे साथ शब्दों को दोहराइए। ई ख इख, ई द ईद। फिर आइए अब पढ़ो, यानी कि यहाँ अब हम शब्द पढ़ेंगे। ई द ईद, ई ख इख, ईशा इश, ईशा नई, गई, लाई, नाई, आई, भाई, दवाई, सलाई, मिठाई, लिखाई, पढ़ाई। तो हमने कौन सा शब्द पढ़ा? बड़ी ई की बड़ी ई से शब्द पढ़ा। अब अब हम नेक्स्ट पेज में आएँगे, जहाँ हम बड़ी ई की मात्रा से शब्द पढ़ेंगे। बड़ी ई की मात्रा से भी यहाँ बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं, तब हम मात्रा से शब्द पढ़ेंगे। सबसे पहले क्या है? मछली मछली, कीला कील, चीता खीरा। सब में आपने देखा ना क्या लगा हुआ है? बड़ी ई की मात्रा। उसके बाद आइए शब्द पढ़ेंगे। खीरा खीर, जीभ जीभ, चीला चील, नीम नीम, गीत गीत, कली नदी, दही परी दरी, गर्मी मठरी, सर्दी धरती तितली। सभी में क्या लगा हुआ है? बड़ी ई की मात्रा। ये सारे शब्द किनसे बने हैं? बड़ी ई की मात्रा से। अब आप नीचे अभ्यास में आइए। ई की मात्रा लगाकर चित्र का नाम पूरा करो। यहाँ पे कुछ चित्र दिए हुए हैं और हमें क्या करना है? नीचे जो शब्द दिए हैं उनमें ई की मात्रा लगाकर चित्रों के नाम को पूरा करना है। तो सबसे पहले देखिए किसका चित्र है?
दीपक का। तो शब्द क्या लिखा है? द प का। तो हमें द में क्या लगाना है? बड़ी ई की मात्रा। क्या हो गया? दीपक। फिर आइए क्या, कौन सा चित्र है? गिलहरी का। तो हमें क्या करना है? गिलहरी। रा रा में बड़ी ई की मात्रा लगाना। तो बन गया गिलहरी। फिर देखिए क्या है? सीप का चित्र है। तो सा में बड़ी ई की मात्रा लगाइए और हो गया सीप। अब आप दूसरे पेज में आइए, नेक्स्ट पेज में। यहाँ हम एक कहानी पढ़ेंगे, गीता और वानी की कहानी। गीता और वानी। वानी गीता की बड़ी बहन थी। दादी जी खीर लाई। खीर खाकर गीता बाहर आ गई। बाहर वानी कहानी की किताब पढ़ रही थी। कहानी एक लड़की की थी। कहानी का नाम था भली लड़की। वह लड़की बड़ी भली थी। वह सबकी मदद करती थी। तो हमने किसकी कहानी पढ़ी? गीता और वानी की। अब हम इसी कहानी से नीचे दिए अभ्यास को पूरा करेंगे। मैं यहाँ उत्तर दे दे रही हूँ, इसे देखकर अब आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। पहला प्रश्न क्या है? गीता की बड़ी बहन कौन थी? आपको क्या लिखना है वहाँ? वाणी। दादी जी क्या लाई? दादी जी खीर लाई। तो आपको खीर लिखना है। वाणी क्या पढ़ रही थी? कहानी की किताब। क्या पढ़ रही थी? कहानी की किताब। कहानी का क्या नाम था? भली लड़की। ये सब आप अपनी कॉपी में अच्छे से लिख लीजिएगा। उसके बाद आप आइए अगले पेज में, पेज नंबर ट्वेंटी थ्री में। यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं। ये शब्द छोटी ई की मात्रा से दिए हुए हैं और बड़ी ई की मात्रा से दिए हुए हैं। एक तरफ का शब्द छोटी ई की मात्रा से लिखा हुआ है और दूसरे तरफ बड़ी ई की मात्रा से है लिखा हुआ है। इसे हम बोल बोल कर अच्छे से पढ़ेंगे। पहले क्या? खिल, खील, मिल, मील, बिन, बीन, दिन, दीन, सिल, सील, कीला, किल, किला, कील। मतलब आपको अंतर समझ में आया ना? एक तरफ हमें जैसे छोटी की मात्रा कैसे बोलना, खिल तो खील, मिल मील, बिन बीन, दिन दीन, सिल सील, किला कील। सबका अंतर भी अलग अलग है।
उसके बाद आप आइए चित्र का नाम लिखो। नीचे कुछ चित्र दिया हुआ है, आपको उनका नाम लिखना है। मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, आप इसे कॉपी में लिख लेंगे या बुक में ही लिख लीजिएगा। मछली, लड़की, सीटी, चीता, ये आप अपने पुस्तक में ही लिख लीजिएगा। उसके बाद है शब्दों को सही जगह पर लिखो। यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं, कुछ शब्द जो है छोटी ई की मात्रा से है और कुछ शब्द जो है बड़ी ई की मात्रा से है। तो हमें छोटी ई की मात्रा के नीचे छोटी ई की मात्रा वाले शब्द लिखना है और बड़ी ई की मात्रा के नीचे बड़ी ई मात्रा वाले शब्द लिखना है। इसे भी आप कॉपी में लिख लीजिएगा। तो सबसे पहले क्या है, छोटी ई की मात्रा से कौन कौन से शब्द हैं? गिलास, किताब, विमान। और बड़ी ई की मात्रा से धरती, सर्दी, मटरी। ये सब, ये सारे अभ्यास अब आप अपनी कॉपी में अच्छे से लिख लीजिएगा। समझ में आया? अब मैं आपको कुछ वर्तनी लिखा दे रही हूँ। ई और ई की मात्रा से शब्द। पहले हम ई से शब्द लिखेंगे। ईद, ईश, नई, लाई, भाई, दवाई, मिठाई, पढ़ाई। ये सब ई से लिखे।
नीम नीम, चील चील, नदी, परी, गर्मी, धरती, तितली। हो गया? अब आप समझ में आ गया ना कि जब हम हर्ष दीर्घ ई की मात्रा को बोलते हैं तो दीर्घ ई की मात्रा में थोड़ा खिंचाव होता है। इसी के साथ मैं पाठ को शेष करती हूँ। धन्यवाद।